Hello friends, S P D railway samanya gyan दो हज़ार चौबीस एडिशन के नेक्स्ट सीरीज में आपका स्वागत है। आज शुरू करेंगे इतिहास की प्रमुख घटनाएं से। बाएं साइड है घटनाएं और दाएं साइड है ईस्वी पूर्व या ईस्वी। चलिए देखते हैं। भारत में आर्यों का आगमन जो है पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व में हुआ था। भारत में आर्यों का आगमन पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व में हुआ था। ऋग्वैदिक काल पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व से एक हज़ार ईस्वी पूर्व के बीच में। ऋग्वैदिक काल कब से कब तक है? पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व से एक हज़ार ईस्वी पूर्व के बीच में। उत्तर वैदिक काल एक हज़ार ईस्वी पूर्व से छह सौ ईस्वी पूर्व तक। उत्तर वैदिक काल एक हज़ार ईस्वी पूर्व से छह सौ ईस्वी पूर्व तक है उत्तर वैदिक काल। महावीर का जन्म जो है पाँच सौ चालीस ईस्वी पूर्व में हुआ था। महावीर का जन्म जो है पाँच सौ चालीस ईस्वी पूर्व में हुआ था। महावीर का निर्वाण चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। महावीर का जन्म चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। गौतम बुद्ध का जन्म जो है पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण जो है चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। सिकंदर का भारत पर आक्रमण तीन सौ छब्बीस से तीन सौ पच्चीस ईस्वी पूर्व के बीच में। सिकंदर का भारत पर आगमन तीन सौ छब्बीस से तीन सौ पच्चीस ईस्वी पूर्व के बीच में। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व में हुआ था। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व में हुआ था। अशोक द्वारा कलिंग पर विजय दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। अशोक द्वारा कलिंग पर विजय दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। विक्रम संवत का आरंभ अंठावन ईस्वी पूर्व में, अंठावन ईस्वी पूर्व में। शक संवत का आरंभ जो है अठहत्तर ईस्वी में हुआ था, अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। शक संवत का आरंभ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। हिजरी संवत का आरंभ छह सौ बाईस ईस्वी में हुआ था, छह सौ बाईस ईस्वी में हुआ था। हिजरी संवत का आरंभ छह सौ बाईस ईस्वी में हुआ था। फाह्यान की भारत यात्रा चार सौ पाँच से ग्यारह ईस्वी में, चार सौ पाँच ईस्वी से ग्यारह ईस्वी में हुआ था। हर्षवर्धन का शासनकाल जो है छह सौ छह से छह सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ। हर्षवर्धन का शासनकाल जो है छह सौ छह से छह सौ सैंतालीस साल छह सौ सैंतालीस ईस्वी था।
हेनसांग की भारत यात्रा छह सौ तीस ईस्वी है। हेनसांग की भारत यात्रा छह सौ तीस ईस्वी है। चीनी यात्री इत्सिंग का बिहार भ्रमण छह सौ तिहत्तर ईस्वी में। चीनी यात्री इत्सिंग का बिहार भ्रमण छह सौ तिहत्तर ईस्वी में। भारत पर भारत पर प्रथम मुस्लिम आक्रमण सात सौ बारह ईस्वी में हुआ था। भारत पर प्रथम मुस्लिम आक्रमण छः सात सौ बारह सात सौ बारह में हुआ था। सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण दस सौ पच्चीस ईस्वी में हुआ था। सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण दस सौ पच्चीस ईस्वी में हुआ था। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ था। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में। गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छह ईस्वी में। गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छह ईस्वी में। गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छह ईस्वी में। इब्न बतूता का भारत आगमन तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में। इब्न बतूता का भारत आगमन तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में। इब्न बतूता का भारत आगमन तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। तैमूर लंग का भारत पर आक्रमण तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में। तैमूर लंग का भारत पर आक्रमण तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में। गुरु नानक देव जी का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में। गुरु नानक देव जी का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में। वास्को डी गामा का भारत आगमन चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। वास्को डी गामा का भारत आगमन चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। आगरा शहर की स्थापना पंद्रह सौ छह ईस्वी में। आगरा शहर की स्थापना पंद्रह सौ छह ईस्वी में। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में। कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में। कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। पानीपत का द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। पानीपत का द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। पानीपत का तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। पानीपत का तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। अकबर का जन्म पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में। अकबर का जन्म पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में। अकबर का राज्यारोहण पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। अकबर का राज्यारोहण पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। दीन इलाही धर्म की स्थापना पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में। दीन इलाही धर्म की स्थापना पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुआ। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में। अकबर द्वारा मनसबदारी का आरंभ पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। अकबर द्वारा मनसबदारी का आरंभ पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। पलासी का युद्ध सत्रह सौ संतावन ईस्वी में। पलासी का युद्ध सत्रह सौ संतावन ईस्वी में। अलीनगर की संधि सत्रह सौ संतावन ईस्वी में। अलीनगर की संधि सत्रह सौ संतावन ईस्वी में। बेदरा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में। बेदरा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर के बीच। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर के बीच। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी ईस्वी के बीच। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी ईस्वी के बीच। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी के बीच। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बिरानवे। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी। सन्यासी विद्रोह सत्रह सौ सत्तर ईस्वी। सन्यासी विद्रोह सत्रह सौ सत्तर ईस्वी। संथाल संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन, अठारह सौ पचपन से अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ पचपन अठारह सौ छप्पन संथाल विद्रोह। अगला है गवर्नर जनरल एवं वायसराय। गवर्नर जनरल एवं वायसराय। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स था। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स था। पिंडारियों का दमन लॉर्ड हेस्टिंग्स ने किया था। पिंडारियों का दमन दमन किसने? लॉर्ड हेस्टिंग्स ने। बंगाल में द्वैध शासन रॉबर्ट क्लाइव ने। द्वैध शासन रॉबर्ट क्लाइव ने। बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त किसने लगाया? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। भारत में भारत में सिविल सेवा का जनक कॉर्नवालिस को कहते हैं। भारत में सिविल सेवा का जनक कॉर्नवालिस है। भारत का अंतिम governor general Lord Canning. Bharat का अंतिम गवर्नर जनरल कौन है? Lord Canning. Bharat का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग। भारत का प्रथम वायसराय कौन है? Lord Canning. स्वतंत्र भारत का प्रथम governor general Lord Mountbatten. Lord Mountbatten. स्वतंत्र भारत का प्रथम governor general Lord Mountbatten. Bengal का विभाजन लॉर्ड कर्जन। बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन। Railway बोर्ड का गठन लॉर्ड कर्जन। Railway बोर्ड का गठन लॉर्ड कर्जन ने। बंगाल विभाजन रद्द लॉर्ड हार्डिंग टू। बंगाल विभाजन रद्द किसने किया था? लॉर्ड हार्डिंग टू ने।
भारत में Railway की स्थापना लॉर्ड डलहौजी ने किया। भारत में Railway की स्थापना लॉर्ड डलहौजी ने किया। भारत में भारत में डाक की स्थापना लॉर्ड डलहौजी ने। भारत में डाक की स्थापना लॉर्ड डलहौजी ने किया। पहली बार पाकिस्तान की मांग लिनलिथगो। पहली बार पाकिस्तान की मांग कौन किया था? लिनलिथगो। जालियावाला जालियावाला हत्याकांड जो है लॉर्ड चेम्सफोर्ड। जालियावाला बाग हत्याकांड से रिलेटेड कौन था? Lord Chelmsford. सती प्रथा अठारह सौ उनतीस का अंत जो है तथा ठगी प्रथा जो अठारह सौ तीस ईस्वी को समाप्त किया था Lord William Bentinck. William Bentinck ने किया था जो सती प्रथा को अठारह सौ उनतीस में और ठगी प्रथा को अठारह सौ तीस ईस्वी को समाप्त कर दिया गया लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में। प्रथम फैक्ट्री अधिनियम पारित लॉर्ड रिपन। प्रथम फैक्ट्री अधिनियम पारित लॉर्ड रिपन। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना लॉर्ड चेम्सफोर्ड ने किया था। संविधान संविधान सभा की बैठक प्रथम बैठक लॉर्ड बेवेल। संविधान सभा की प्रथम बैठक लॉर्ड वेवेल ने किया। बम्बई, कलकत्ता तथा मद्रास में हाईकोर्ट की स्थापना लॉर्ड कैनिंग के समय में। बम्बई, कलकत्ता तथा मद्रास में हाईकोर्ट की स्थापना जो अठारह सौ बासठ में हुआ था लॉर्ड कैनिंग के समय में हुआ था। होम रूल लीग की स्थापना तथा चंपारण सत्याग्रह लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में हुआ था। होम रूल लीग की स्थापना तथा चंपारण सत्याग्रह जो उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था वो भी लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में हुआ। सहायक संधि की शुरुआत तथा फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना वेलेजली ने। सहायक संधि की शुरुआत तथा फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना जो अठारह सौ ईस्वी में हुआ था वो बेलेजली ने किया बेलेजली ने किया था। भारत में सहायक संधि का प्रयोग डुप्ले ने किया। भारत में सहायक संधि का प्रयोग डुप्ले ने किया था। महारानी विक्टोरिया कैसरे हिंद की उपाधि से सम्मानित लॉर्ड लिटन ने किया था। महारानी विक्टोरिया को कैसरे हिंद की उपाधि से सम्मानित किसने किया था? लॉर्ड लिटन ने अठारह सौ सतहत्तर में। अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया किसने? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया किसने? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। बंगाल का शेर कहता था बंगाल का शेर कहता था लॉर्ड विलियम वेलेजली को। बंगाल का शेर लॉर्ड वेलेजली को कहा जाता था। साइमन साइमन कमीशन भारत आया लॉर्ड इरविन के समय। साइमन कमीशन भारत आया लॉर्ड इरविन के समय। क्रिप्स मिशन का आगमन लॉर्ड लिथ लॉर्ड लिनलिथगो के समय। क्रिप्स मिशन का आगमन लॉर्ड लिनलिथगो के समय। कैबिनेट मिशन भारत पहुंचा लॉर्ड बेवेल के समय। कैबिनेट मिशन भारत पहुंचा लॉर्ड बेवेल के समय। मुस्लिम लीग की स्थापना लॉर्ड मिंटो के टू के समय। मुस्लिम लीग की स्थापना लॉर्ड मिंटो टू के समय। द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ लॉर्ड लिनलिथगो। द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ लॉर्ड लिनलिथगो।
भारत छोड़ो आंदोलन लॉन लिथगो के समय में। भारत छोड़ो आंदोलन लॉर्ड लिन लिथगो के समय। स्थानीय स्वशासन प्रारंभ लॉर्ड रिपन के समय। स्थानीय स्वशासन प्रारंभ लॉर्ड रिपन लॉर्ड रिपन के समय। सविनय अवज्ञा आंदोलन लॉर्ड इरविन के समय। सविनय अवज्ञा आंदोलन लॉर्ड रिपन के समय इरविन के समय। सविनय अवज्ञा आंदोलन लॉर्ड इरविन के समय। असहयोग आंदोलन शुरू लॉर्ड चैम्सफोर्ड। असहयोग आंदोलन शुरू लॉर्ड चैम्सफोर्ड के समय। कांग्रेस का जन्म कांग्रेस का जन्म लॉर्ड डफरिन के समय। कांग्रेस का जन्म लॉर्ड डफरिन के समय हुआ था। भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता चार्ल्स मैटकॉफ। भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता चार्ल्स मैटकॉफ चार्ल्स मैटकॉफ। नरबलि प्रथा का अंत जो है लॉर्ड हार्डिंग ने किया था। नरबलि प्रथा का अंत जो है लॉर्ड हार्डिंग ने किया था। दास प्रथा का उन्मूलन लॉर्ड एलनबरो लॉर्ड एलनबरो। दास प्रथा का उन्मूलन किसने किया? लॉर्ड एलनबरो ने। भारत में जनगणना की शुरुआत लॉर्ड मेयो ने किया। भारत में जनगणना की शुरुआत लॉर्ड मेयो ने किया था। नियमित नियमित जनगणना की शुरुआत लॉर्ड रिपन ने। नियमित जनगणना की शुरुआत लॉर्ड रिपन ने। नियमित जनगणना की शुरुआत लॉर्ड रिपन ने। प्रथम गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड इरविन। प्रथम गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड इरविन। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड वेंटिंग वेलिंगटन वेलिंगटन। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड वेलिंगटन। तृतीय गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड वेलिंगटन। तृतीय गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड वेलिंगटन। इतिहास की प्रमुख घटनाएं, इधर घटना है और इधर ईस्वी है। जैसे यहाँ लिखा है पाइक विद्रोह अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ पच्चीस ईस्वी में, पाइक विद्रोह अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ पच्चीस में, भील विद्रोह अठारह सौ अठारह से अठारह सौ इकतीस के ईस्वी में, अठारह सौ अठारह से अठारह सौ इकतीस के बीच, हो विद्रोह अठारह सौ बीस इक्कीस, हो विद्रोह अठारह सौ बीस इक्कीस, अहोम विद्रोह अठारह सौ अट्ठाईस अठारह सौ तैंतीस ईस्वी, अहोम विद्रोह अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ तैंतीस के बीच, कोल आंदोलन अठारह सौ इकतीस से अठारह सौ बत्तीस के बीच, कोल आंदोलन अठारह सौ इकतीस से अठारह सौ बत्तीस के बीच, रामोसी विद्रोह अठारह सौ बाईस से अठारह सौ उनतीस ईस्वी में, रामोसी विद्रोह अठारह सौ बाईस से अठारह सौ उनतीस ईस्वी में, बाबी आंदोलन अठारह सौ छब्बीस से अठारह सौ इकहत्तर के बीच, खासी विद्रोह अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में, खासी विद्रोह अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में, नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ से अठारह सौ साठ, नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ अठारह सौ साठ, फराजी आंदोलन अठारह सौ अड़तीस ईस्वी से अठारह सौ साठ ईस्वी, फराजी आंदोलन अठारह सौ अड़तीस से अठारह सौ साठ ईस्वी, मुंडा विद्रोह अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ ईस्वी में, मुंडा विद्रोह अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ ईस्वी में।
मोपला विद्रोह उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बाईस, मोपला विद्रोह उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी से उन्नीस सौ बाईस ईस्वी। कूका आंदोलन अठारह सौ चालीस से अठारह सौ बहत्तर ईस्वी, कूका आंदोलन अठारह सौ चालीस से अठारह सौ बहत्तर ईस्वी। कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी, कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी। तेभागा आंदोलन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी, तेभागा आंदोलन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी। बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी, बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी। बंगाल का प्रथम विभाजन उन्नीस सौ पाँच ईस्वी, बंगाल का प्रथम विभाजन उन्नीस सौ पाँच ईस्वी। मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में, मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में। मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ ईस्वी में, मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ ईस्वी में, मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ ईस्वी में। चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में, चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। खेरा सत्याग्रह उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी में, खेरा सत्याग्रह उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में। खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह के बीच, प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह के बीच। द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस के बीच, द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस के बीच। लखनऊ समझौता उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में, लखनऊ समझौता उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में। होम रूल लीग की स्थापना उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में, होम रूल लीग की स्थापना उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में। जालियांवाला बाग हत्याकांड उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, जालियांवाला बाग हत्याकांड उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। रोलेट एक्ट पारित उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, रोलेट एक्ट पारित उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बाईस में, असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बाईस के बीच। वायकोम सत्याग्रह उन्नीस सौ चौबीस से उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी, वायकोम सत्याग्रह उन्नीस सौ चौबीस से उन्नीस सौ पच्चीस। साइमन कमीशन का आगमन उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में, साइमन कमीशन का आगमन उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में। दांडी मार्च नमक सत्याग्रह उन्नीस सौ तीस ईस्वी में, दांडी मार्च नमक सत्याग्रह उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। गांधी इरविन समझौता उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में, गांधी इरविन समझौता उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में। कैबिनेट मिशन का आगमन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में, कैबिनेट मिशन का आगमन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में। महात्मा गांधी की हत्या उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में, महात्मा गांधी की हत्या उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। चीन का भारत पर आगमन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में, चीन का भारत पर आक्रमण उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में, भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। तशकंद समझौता उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में, तशकंद समझौता उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। कारगिल युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में, काली कारगिल युद्ध कारगिल युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में। प्रथम गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ तीस ईस्वी में, प्रथम गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में, तृतीय गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में।
सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। क्रिप्स मिशन का आगमन उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। क्रिप्स मिशन का आगमन उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। आज़ाद हिंद फौज का गठन उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। आज़ाद हिंद फौज का गठन उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। चीनी क्रांति उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। चीनी क्रांति उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। रूसी क्रांति उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। रूसी क्रांति उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। भारत में सबसे बड़ा, छोटा या लंबा? भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल में राजस्थान है। सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि से। बड़ा राज्य जनसंख्या में उत्तर प्रदेश है। बड़ा राज्य जनसंख्या में उत्तर प्रदेश है। छोटा राज्य क्षेत्रफल में गोवा है। छोटा राज्य क्षेत्रफल में गोवा है। छोटा राज्य जनसंख्या में सिक्किम है। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य सिक्किम है। ऊंची चोटी केटू या गॉडविन ऑस्टिन। ऊंची चोटी, भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू या गॉडविन ऑस्टिन। सबसे लंबी नदी गंगा नदी। सबसे लंबी नदी गंगा नदी। सबसे चौड़ी नदी, भारत की सबसे चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्र नदी। भारत की सबसे चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्र नदी। दक्षिण भारत की लंबी नदी गोदावरी। दक्षिण भारत की लंबी नदी, दक्षिण भारत की लंबी नदी गोदावरी नदी। सबसे लंबी सहायक नदी यमुना। सबसे लंबी सहायक नदी यमुना। सबसे लंबी सहायक नदी यमुना। ऊंचा झरना चौड़ाई में कौन सा है? जोग या गरसप्पा। ऊंचा झरना चौड़ाई में जोग या गरसप्पा। बड़ी झील बूलर झील जो जम्मू कश्मीर में है। सबसे बड़ी झील बूलर झील जो जम्मू कश्मीर में है। ताजे या मीठे पानी वाली जल, ताजे या मीठे जल की बड़ी झील जो है बूलर झील। ताजे या मीठे जल की झील बूलर झील। खारे जल की बड़ी तटीय झील चिल्का झील। खारे जल की बड़ी तटीय झील चिल्का झील। सबसे ऊंची झील चोलामू जो सिक्किम में है। सबसे ऊंची झील चोलामू जो सिक्किम में है। सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद बल्लभ पंत सागर। बड़ी कृत्रिम झील गोविंद बल्लभ पंत सागर।
लंबा समुद्र तट मरीना बीच चेन्नई में। सबसे लंबा समुद्र तट मरीना बीच जो चेन्नई में है। लंबी तटरेखा वाला राज्य गुजरात। सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य गुजरात। छोटी तटरेखा वाला राज्य गोवा। छोटी तटरेखा वाला राज्य गोवा। लंबी तटरेखा या प्रायद्वीपीय राज्य आंध्र प्रदेश। लंबी तटरेखा या प्रायद्वीपीय राज्य आंध्र प्रदेश है। ऊंचा बांध टिहरी बांध या उत्तराखंड में। ऊंचा बांध टिहरी बांध है। ऊंचा बांध टिहरी बांध जो उत्तराखंड में है। सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध जो महानदी पर है। सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध महानदी पर है। लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग N H forty four, N H forty four लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच फोर्टी फोर। छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच पाँच सौ अड़तालीस एंड एन एच एक सौ अठारह। छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच पाँच सौ अड़तालीस एंड एन एच एक सौ अठारह। सबसे लंबी सड़क ग्रैंड ट्रंक रोड। सबसे लंबी सड़क ग्रैंड ट्रंक रोड। बड़ा रेगिस्तान थार जो राजस्थान में है। भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान थार जो राजस्थान में है। बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा जो पश्चिम बंगाल में है। भारत का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन जो पश्चिम बंगाल में है। लंबा नदी पुल भूपेन हजारिका सेतु। सबसे लंबा नदी पुल भूपेन हजारिका सेतु। लंबी सड़क सुरंग श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग। लंबी सड़क सुरंग श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग। सबसे लंबी रेल सुरंग पीर पंजाल जम्मू कश्मीर में है। सबसे लंबी रेल सुरंग पीर पंजाल जो जम्मू कश्मीर में है। लंबा रेल मार्ग डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। लंबा रेल मार्ग डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। लंबा Railway प्लेटफॉर्म हुबली कर्नाटक में है। लंबा रेल Railway प्लेटफॉर्म हुबली जो कर्नाटक में है। सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह मुंबई। सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह मुंबई। भारत का सबसे बड़ा सम्मान जिसको सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न कहते हैं, सबसे बड़ा सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न है। भारत का सबसे बड़ा सैनिक सम्मान परमवीर चक्र। भारत का सबसे बड़ा सैनिक सम्मान परमवीर चक्र है। ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल कर्नाटक में है। ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल कर्नाटक में है। लंबी नहर इंदिरा गांधी नहर राजस्थान में। लंबी नहर इंदिरा गांधी नहर राजस्थान में। ऊंचा दरवाजा बुलंद दरवाजा आगरा में है। भारत का सबसे ऊंचा दरवाजा बुलंद दरवाजा जो आगरा में है। बड़ा लीवर पुल हावड़ा ब्रिज पश्चिम बंगाल में। भारत का सबसे बड़ा लीवर पुल हावड़ा ब्रिज पश्चिम बंगाल में है।
गहरी नदी घाटी भागीरथी एवं अलकनंदा। गहरी नदी, भारत की गहरी नदी घाटी भागीरथी एवं अलकनंदा। सर्वाधिक वर्षा, सर्वाधिक वर्षा मासिनराम में, मेघालय में। सर्वाधिक वर्षा मासिनराम मेघालय में। सबसे न्यूनतम वर्षा लेह लद्दाख में। सबसे न्यूनतम वर्षा लेह लद्दाख में। ऊंची मीनार कुतुब मीनार नई दिल्ली में। ऊंची मीनार कुतुब मीनार, भारत की ऊंची मीनार कुतुब मीनार जो नई दिल्ली में है। भारत का सबसे बड़ा गुंबद गोल गुंबद बीजापुर में है। भारत का सबसे बड़ा गोल गुंबद, भारत का सबसे बड़ा गुंबद गोल गुंबद जो बीजापुर में है। भारत का सबसे बड़ा मस्जिद जामा मस्जिद दिल्ली में। भारत का सबसे बड़ा मस्जिद जामा मस्जिद दिल्ली में है। भारत का सबसे बड़ा कॉरिडोर रामेश्वर मंदिर तमिलनाडु में है। भारत का सबसे बड़ा कॉरिडोर रामेश्वर मंदिर तमिलनाडु में है। भारत का सबसे बड़ा गिरजाघर सेंट कैथेड्रल गोवा में है। भारत का सबसे बड़ा गिरजाघर सेंट कैथेड्रल गोवा में है। सबसे बड़ा गुरुद्वारा स्वर्ण मंदिर अमृतसर में है। भारत का सबसे बड़ा गुरुद्वारा स्वर्ण मंदिर अमृतसर में है। बड़ा पशु मेला सोनपुर मेला बिहार में है। भारत का सबसे बड़ा पशु मेला सोनपुर मेला बिहार में है। ऊंची मूर्ति स्टैच्यू ऑफ यूनिटी गुजरात में है। भारत की सबसे ऊंची मूर्ति स्टैच्यू ऑफ यूनिटी गुजरात में है। सबसे बड़ा द्वीप मध्य अंडमान। भारत का सबसे बड़ा द्वीप मध्य अंडमान। बड़ा नदी द्वीप माजुली जो ब्रह्मपुत्र नदी पर असम में है। सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली ब्रह्मपुत्र नदी पर असम में। सबसे छोटी नदी द्वीप उमानंदा ब्रह्मपुत्र नदी पर असम में है। सबसे छोटी नदी द्वीप उमानंदा ब्रह्मपुत्र असम में है। सबसे बड़ा आवास राष्ट्रपति भवन है। सबसे बड़ा आवास राष्ट्रपति भवन है। सबसे बड़ा किला लाल किला दिल्ली में। भारत का सबसे बड़ा किला लाल किला दिल्ली में है। सबसे बड़ा गुफा गुफा मंदिर कैलाश मंदिर एलोरा में है। भारत का सबसे बड़ा गुफा मंदिर कैलाश मंदिर एलोरा में है। आगे देखते हैं भौगोलिक उपनाम भारत या विश्व। भौगोलिक उपनाम भारत या विश्व। स्वर्ण मंदिर का शहर अमृतसर को कहते हैं। स्वर्ण मंदिर का शहर अमृतसर। पोप का शहर रोम को कहते हैं। पोप का शहर रोम को कहते हैं। बंगाल का शोक दामोदर नदी। बंगाल का शोक दामोदर नदी का दामोदर नदी को कहते हैं। Hitech city Hyderabad. Hitech city Hyderabad. Bharat का स्विट्जरलैंड कश्मीर को कहते हैं। भारत का स्विट्जरलैंड कश्मीर को कहते हैं। धरती का स्वर्ग कश्मीर को कहते हैं। धरती का स्वर्ग कश्मीर को कहते हैं। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद।
दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर है। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर है। उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर है। उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर है। श्वेत नगर बेलग्रेड, श्वेत नगर किसको कहते हैं? बेलग्रेड को। चीन का शोक हांगहो नदी, चीन का शोक हांगहो नदी। मध्यरात्रि के सूरज का देश नॉर्वे, मध्यरात्रि के सूरज का देश नॉर्वे को कहते हैं। यूरोप के खेल का मैदान स्विट्जरलैंड, यूरोप के खेल का मैदान स्विट्जरलैंड है। यूरोप के खेल का मैदान स्विट्जरलैंड है। सफेद हाथियों का देश थाईलैंड को कहते हैं। सफेद हाथियों का देश थाईलैंड को कहते हैं। उड़ते सूरज का देश, उगते उगते सूरज का देश जापान को कहते हैं। हजार झीलों की भूमि फिनलैंड को कहते हैं। हजार झीलों की भूमि फिनलैंड को कहते हैं। नील का उपहार या वरदान मिस्र को कहते हैं। नील का उपहार या वरदान मिस्र को कहते हैं। डूबते सूरज का देश ब्रिटेन, डूबते सूरज का देश ब्रिटेन है। धान का कटोरा छत्तीसगढ़ को कहते हैं। धान का कटोरा छत्तीसगढ़ है। विश्व का चीनी विश्व का चीनी का कटोरा क्यूबा है। विश्व का चीनी का कटोरा क्यूबा है। भारत का पेरिस जयपुर को कहते हैं। भारत का पेरिस जयपुर को कहते हैं। गुलाबी शहर जयपुर है। गुलाबी शहर जयपुर है। गुलाबों का शहर चंडीगढ़, गुलाबों का शहर चंडीगढ़ है। भारत का पिट्सबर्ग जमशेदपुर को कहते हैं। भारत का पिट्सबर्ग जमशेदपुर को कहते हैं। यूरोप यूरोप का मरीज तुर्की, यूरोप का मरीज तुर्की। सांपों का देश ब्राजील, सांपों का देश ब्राजील। पूर्व का वेनिस कोचिन, पूर्व का वेनिस कोचिन। इलेक्ट्रॉनिक या अंतरिक्ष का शहर बेंगलुरु, इलेक्ट्रॉनिक्स या अंतरिक्ष का शहर बेंगलुरु। पिरामिड का देश मिस्र, पिरामिड का देश मिस्र। अंडों की टोकरी आंध्र प्रदेश, अंडों की टोकरी आंध्र प्रदेश। सोया प्रदेश मध्य प्रदेश, सोया प्रदेश Madhya Pradesh. Cockpit of Europe Belgium को कहते हैं। कॉकपिट ऑफ यूरोप बेल्जियम को कहते हैं। भारत का प्रवेश द्वार मुंबई, भारत का प्रवेश द्वार मुंबई, भारत का प्रवेश द्वार मुंबई। भारत का मसालों का बगीचा केरल, भारत का मसालों का बगीचा Kerala. City of golden gate San Francisco, city of golden gate San Francisco. इस्पात नगरी जमशेदपुर, इस्पात नगरी Jamshedpur. Land land of golden fleece Australia को कहते हैं। Land of golden fleece Australia को कहते हैं।
भूमध्य सागर का द्वार जिब्राल्टर को कहते हैं। भूमध्य सागर का द्वार जिब्राल्टर को कहते हैं। स्वर्णिम पैगोडा का देश म्यांमार। स्वर्णिम पैगोडा का देश Myanmar. Queen of Deccan Pune को कहते हैं। क्वीन ऑफ डेक्कन पुणे को कहते हैं। फलों की डलिया हिमाचल प्रदेश को। फलों की डलिया हिमाचल प्रदेश को कहते हैं। भारत का बगीचा बंगलुरु। भारत का बगीचा बंगलुरु है। ब्लू माउंटेन्स यानी मिजोरम, फोंगपी चोटी। Blue mountains blue mountains Phawngpui चोटी। पवित्र भूमि कौन है? जेरूसलम। पवित्र पवित्र भूमि जेरूसलम। मोतियों का द्वीप बहरीन। मोतियों का द्वीप बहरीन है। मरकत मरकत एमराल्ड द्वीप यह आयरलैंड में। मरकत द्वीप आयरलैंड में है। आंसुओं का प्रवेश द्वार बाबुल मंडब। आंसुओं का प्रवेश द्वार बाबुल मंडब। पूर्व का मैनचेस्टर ओसाका। पूर्व का मैनचेस्टर ओसाका। प्यासी भूमि का देश ऑस्ट्रेलिया है। प्यासी भूमि का देश ऑस्ट्रेलिया है। एशिया का मरीज चीन को कहते हैं। एशिया का मरीज चीन को कहते हैं। अंध अंध महादेश अंध महादेश अफ्रीका को कहते हैं। अंध महादेश अफ्रीका को कहते हैं। एड्रियाटिक की रानी वेनिस। एड्रियाटिक की रानी वेनिस है, इटली। एड्रियाटिक की रानी वेनिस है। हजार हाथियों की भूमि लाओस। हजार हाथियों की भूमि लाओस। विश्व में सबसे बड़ा, छोटा, लंबा। विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी जो अफ्रीका महाद्वीप में है। विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी अफ्रीका महाद्वीप में है। विश्व की चौड़ी नदी अमेजन ब्राजील दक्षिण अमेरिका में है। विश्व की सबसे चौड़ी नदी अमेजन जो ब्राजील दक्षिण अमेरिका में है। विश्व की सबसे छोटी नदी डी नदी संयुक्त राज्य अमेरिका में है। विश्व की सबसे छोटी नदी डी नदी संयुक्त राज्य अमेरिका में है। लंबी सहायक नदी, विश्व की सबसे लंबी सहायक नदी मेडिरा अमेजन अमेजन की है। विश्व की सबसे लंबी सहायक नदी मेडिरा अमेजन की है। सबसे लंबी तटरेखा कनाडा है। विश्व की सबसे लंबी तटरेखा कनाडा की है। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी राइन नदी जर्मनी में है। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी राइन नदी जर्मनी में है। विश्व का सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर रूस में है। विश्व की सबसे विश्व की सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर रूस में है।
विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल साइबेरिया साइबेरिया रूस में है। विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल झील जो साइबेरिया रूस में है। विश्व की ताजे जल की झील सुपेरियर झील अमेरिका में है। विश्व की ताजे जल की झील सुपीरियर झील अमेरिका में है। विश्व की बड़ी खारे जल की झील कैस्पियन सागर। विश्व की बड़ी खारे जल की झील कैस्पियन सागर है। झील के झील के अंदर झील मैनीटू कनाडा में। झील के अंदर झील मैनीटू कनाडा में है। विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील टीटीकाका। विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील टीटीकाका। पृथ्वी पर सबसे निचला बिंदु या झील मृत सागर है। विश्व का पृथ्वी पर विश्व विश्व का पृथ्वी पर सबसे निचला बिंदु या झील मृत सागर है। महासागर में सबसे निचला बिंदु मरियाना ट्रेंच है। महासागर में सबसे निचला बिंदु मरियाना ट्रेंच है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है। विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। विश्व का सबसे बड़ा गहरा महासागर प्रशांत महासागर है। विश्व का सबसे बड़ा या गहरा महासागर प्रशांत महासागर है। विश्व का सबसे छोटा महासागर आर्कटिक महासागर है। विश्व का सबसे छोटा महासागर आर्कटिक महासागर है। विश्व का सबसे बड़ा सागर दक्षिणी चीन सागर है। विश्व का सबसे बड़ा सागर दक्षिणी चीन सागर है। विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर लैम्बर्ट फिशर अंटार्कटिका में है। विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर लैम्बर्ट फिशर अंटार्कटिका में है। विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह न्यूयॉर्क बंदरगाह है जो संयुक्त राज्य अमेरिका में है। विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह न्यूयॉर्क बंदरगाह है जो संयुक्त राज्य अमेरिका में है। विश्व का सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल में रूस है जो यूरो जो यूरोप महाद्वीप में आते हैं। विश्व का सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से रूस है जो यूरोप महाद्वीप महाद्वीप में आते हैं। विश्व का सबसे छोटा देश क्षेत्रफल में वेटिकन सिटी है। विश्व का सबसे छोटा देश क्षेत्रफल में वेटिकन सिटी है। विश्व का सबसे बड़ा देश जनसंख्या में चीन है जो एशिया में आते हैं। विश्व का सबसे बड़ा देश जनसंख्या में चीन है जो एशिया में आते हैं। छोटा देश जनसंख्या में वेटिकन सिटी है। छोटा देश जनसंख्या में वेटिकन सिटी है। सबसे लंबी सीमा वाला देश कनाडा है। सबसे लंबी सीमा वाला देश कनाडा है। सबसे छोटी सीमा वाला देश जिब्राल्टर है। सबसे छोटी सीमा वाला देश जिब्राल्टर है। सर्वाधिक सीमाओं वाला देश चीन है। सर्वाधिक सीमाओं वाला देश चीन है।
सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड जो आर्कटिक महासागर में है। सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड जो आर्कटिक महासागर में है। सबसे छोटा द्वीप मेडागास्कर, सबसे छोटा द्वीप मेडागास्कर है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब प्रायद्वीप है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब प्रायद्वीप है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली जो ब्रह्मपुत्र नदी पर असम में है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली नदी द्वीप है। विश्व का सबसे छोटा नदी द्वीप उमानंद ब्रह्मपुत्र नदी पर है। विश्व का सबसे छोटा नदी द्वीप उमानंद जो ब्रह्मपुत्र नदी पर है। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा भारत में है। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा जो भारत में है। विश्व का सबसे ऊंचा बांध रोगुंस्की जो तजाकिस्तान में है। विश्व का सबसे ऊंचा बांध रोगुंस्की तजाकिस्तान में है। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट नेपाल में है। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट नेपाल में है। विश्व का सबसे लंबी पर्वतमाला एंडीज दक्षिण अमेरिका में है। विश्व का विश्व का सबसे लंबी पर्वतमाला एंडीज दक्षिण अमेरिका में है। विश्व का सबसे ऊंची पर्वतमाला हिमालय जो एशिया में है। विश्व का सबसे ऊंची पर्वतमाला हिमालय जो एशिया में है। विश्व का चौड़ा विश्व का चौड़ा जलप्रपात खोन जलप्रपात लाओस में है। विश्व का सबसे चौड़ा जलप्रपात खोन जलप्रपात लाओस में है। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात एंजिल एंजिल वेनेजुएला है। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात एंजिल वेनेजुएला है। विश्व का सबसे लंबा जल जल डमरू मध्य तता ततास ततास्की सब विश्व का सबसे लंबा जल डमरू मध्य ततास्की है। विश्व का सबसे चौड़ा जल डमरू मध्य डेविस है। विश्व का सबसे चौड़ा जल डमरू मध्य डेविस है। विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान सहारा उत्तरी अफ्रीका में है। विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान सहारा रेगिस्तान उत्तरी अफ्रीका में है। विश्व एशिया एशिया का बड़ा एशिया का बड़ा रेगिस्तान गोबी मंगोलिया में है। एशिया का बड़ा रेगिस्तान गोबी मंगोलिया में है। विश्व का सबसे बड़ा या लंबा नहर स्वेज नहर है। विश्व का सबसे बड़ा या लंबा नहर स्वेज नहर है। विश्व का सबसे बेस्ट नहर कील नहर है। विश्व का सबसे बेस्ट नहर कील नहर है। बड़ी रेल सुरंग गोटहार्ड स्विट्जरलैंड में है। विश्व का बड़ी रेल सुरंग गोटहार्ड स्विट्जरलैंड में है। विश्व का बड़ी विश्व की बड़ी सड़क सुरंग लैर्डल लैर्डल नॉर्वे में है। विश्व की बड़ी सड़क सुरंग लैर्डल नॉर्वे में है। विश्व का बड़ा हवाई अड्डा किंग फहद जो सऊदी अरब में है। विश्व का बड़ा हवाई अड्डा किंग फहद सऊदी अरब में है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार पामीर का पठार तिब्बत में है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार पामीर का पठार तिब्बत में है। विश्व का सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा दुबई में है। विश्व का सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा दुबई में है। विश्व का विशाल मंदिर अंकोर वाट मंदिर कंबोडिया में है। सबसे विशाल मंदिर अंकोर वाट मंदिर अंकोर वाट मंदिर कंबोडिया में है। चलिए आगे देखते हैं। भारतीय रक्षा प्रौद्योगिकी भारतीय रक्षा प्रौद्योगिकी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डी आर डी ओ की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में ए पी जे अब्दुल कलाम की अध्यक्षता में की गई थी। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डी आर डी ओ की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में ए पी जे अब्दुल कलाम की अध्यक्षता में की गई थी। डी आर डी ओ का मुख्यालय नई दिल्ली में है। डी आर डी ओ का मुख्यालय नई दिल्ली में है। भारत के मिसाइल मैन के रूप में ए पी जे अब्दुल कलाम को जाना जाता है। भारत के मिसाइल मैन के रूप में ए पी जे अब्दुल कलाम को जाना जाता है। वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R की स्थापना उन्नीस सौ बयालीस में हुई थी, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R की स्थापना उन्नीस सौ बयालीस में हुई थी, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। सी एस I R का अध्यक्ष भारत का प्रधानमंत्री होता है। सी एस I R का अध्यक्ष भारत का प्रधानमंत्री होता है। एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम I G M D P को औपचारिक रूप से छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को भारत सरकार की मंजूरी मिली। एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम I G M D P को औपचारिक रूप से छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को भारत सरकार की मंजूरी मिली। पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, आकाश और नाग यानी I G M D P के तहत विकसित मिसाइलें हैं। पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, आकाश और नाग I G M D P के तहत विकसित मिसाइलें हैं। भारत का पहला मिसाइल पृथ्वी है। भारत का पहला मिसाइल पृथ्वी है। पृथ्वी जमीन से जमीन पर मार करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसका प्रथम सफल परीक्षण पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को किया गया। पृथ्वी जमीन से जमीन पर मार करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसका प्रथम सफल परीक्षण पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को किया गया।
अग्नि जमीन से जमीन पर मार करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल है जिस, जिसका प्रथम सफल परीक्षण बाईस मई उन्नीस सौ नवासी को किया गया था। अग्नि जमीन से जमीन पर मार करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल है जिसका प्रथम सफल परीक्षण बाईस मई उन्नीस सौ नवासी को किया गया था। त्रिशूल कम दूरी का जमीन से हवा में मार करने वाला मिसाइल है जिसका पहला सफल परीक्षण पांच जून उन्नीस सौ नवासी को किया गया। त्रिशूल कम दूरी का जमीन से हवा में मार करने वाला मिसाइल है जिसका पहला सफल परीक्षण पांच जून उन्नीस सौ नवासी को किया गया। नाग एक टैंक रोधी मिसाइल है। नाग एक टैंक रोधी मिसाइल है। नाग का प्रथम सफल परीक्षण चौबीस नवंबर उन्नीस सौ नब्बे को किया गया। इसे दागो और भूल जाओ टैंक रोधी मिसाइल भी कहा जाता है। नाग एक प्रथम सफल परीक्षण नाग का प्रथम सफल परीक्षण चौबीस नवंबर उन्नीस सौ नब्बे को किया गया। इसे दागो और भूल जाओ टैंक रोधी मिसाइल भी कहा जाता है। आकाश जमीन से हवा में मार करने वाला बहुलक्ष्यीय प्रक्षेपास्त्र है जिसका प्रथम परीक्षण चौदह अगस्त उन्नीस सौ नब्बे को किया गया। आकाश जमीन से हवा में मार करने वाला बहुलक्ष्यीय प्रक्षेपास्त्र है जिसका प्रथम परीक्षण चौदह अगस्त उन्नीस सौ नब्बे को किया गया। अस्त्र भारत की पहली हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। अस्त्र भारत की पहली हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। भारत का पहला टैंक अर्जुन है। भारत का पहला टैंक अर्जुन है। भारत का पहला मानव रहित टैंक मंत्रा है। भारत का पहला मानव रहित टैंक मंत्रा है। स्वदेशी प्रथम हल्का लड़ाकू विमान तेजस है। स्वदेशी प्रथम हल्का लड़ाकू विमान तेजस है। ब्रह्मोस एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। ब्रह्मोस एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट विक्रम एस है। भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट विक्रम एस है। भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ पी एम नरेंद्र मोदी ने ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को किया, जिसका पहला अध्यक्ष जयंत पाटिल हुए। भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ पी एम नरेंद्र मोदी ने ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को किया, जिसका पहला अध्यक्ष जयंत पाटिल हुए। भारत के पहले chief of defence staff C D S general Bipin Rawat हुए। भारत के पहले chief of defence staff C D S general Bipin Rawat हुए।
जनरल जनरल भारत की सेना का सर्वोच्च रैंक होता है। जनरल भारत की सेना का सर्वोच्च रैंक होता है। भारत का सबसे पुराना हेलीकॉप्टर ध्रुव है। भारत का सबसे पुराना हेलीकॉप्टर ध्रुव है। भारत के पहले स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत I N S Vikrant है, जिसका निर्माण कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ने किया। भारत के पहले स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत I N S Vikrant है, जिसका निर्माण कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ने किया। भारत की पहली सशस्त्र परमाणु पनडुब्बी I N S I N S Arihant है। भारत की पहली सशस्त्र परमाणु पनडुब्बी I N S Arihant है। भारत की पहली स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी I N S Kalvari है। भारत की पहली स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी I N S Kalvari है। भारत का पहला यात्री ड्रोन वरुणा है। भारत का पहला यात्री ड्रोन वरुणा है। पुरस्कार एवं सम्मान। पुरस्कार एवं सम्मान। भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न है। भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न है। भारत रत्न या राष्ट्रीय पुरस्कार प्रारंभ उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। भारत रत्न या राष्ट्रीय पुरस्कार प्रारंभ उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला इंदिरा गांधी उन्नीस सौ इकहत्तर में। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला इंदिरा गांधी उन्नीस सौ इकहत्तर में। मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति थे लाल बहादुर शास्त्री, जिसको उन्नीस सौ छियासठ में मिला। मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति थे लाल बहादुर शास्त्री। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया था उन्नीस सौ नब्बे में। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया उन्नीस सौ नब्बे में। भारत रत्न प्राप्तकर्ता प्रथम विदेशी खान अब्दुल गफ्फार खान, जो पाकिस्तान के थे। भारत रत्न प्राप्तकर्ता प्रथम विदेशी खान अब्दुल गफ्फार खान, जो पाकिस्तान के थे, उन्नीस सौ सतासी में। मदर टेरेसा को भारत रत्न दिया गया उन्नीस सौ अस्सी में। मदर टेरेसा को भारत रत्न दिया गया उन्नीस सौ अस्सी में। बुकर पुरस्कार शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर में जीतने वाले वाली प्रथम भारतीय महिला अरुंधति राय उन्नीस सौ संतानवे में। बुकर पुरस्कार शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर में जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला अरुंधति राय, जो उन्नीस सौ संतानवे में मिला। बुकर पुरस्कार बुकर पुरस्कार संबंधित है साहित्य लेखन से। बुकर पुरस्कार संबंधित है साहित्य लेखन से। मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है फिलीपींस के राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे के नाम पर उन्नीस सौ अंठावन से। मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है फिलीपींस के राष्ट्रपति रेम रेमन मैग्सेसे के नाम पर उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में, उन्नीस सौ अंठावन से। एशिया का एशिया का नोबेल कहलाता है मैग्सेसे पुरस्कार। एशिया का नोबेल कहलाता है मैग्सेसे पुरस्कार। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति आचार्य विनोबा भावे, जो उन्नीस सौ अंठावन में मिला था। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति आचार्य विनोबा भावे उन्नीस सौ अंठावन में मिला था। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला किरण बेदी उन्नीस सौ चौरानवे में। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला किरण बेदी उन्नीस सौ चौरानवे में। भारत का सर्वोच्च वैज्ञानिक पुरस्कार भटनागर। भारत का सर्वोच्च वैज्ञानिक पुरस्कार भटनागर है। नॉर्मन बोरलॉग थे अमेरिका के। नॉर्मन बोरलॉग थे अमेरिका के। बोरलॉग पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर से है। बोरलॉग पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर से। बोरलॉग पुरस्कार प्रदान करता है fertiliser company Coromandel international. Borlaug पुरस्कार प्रदान करता है fertiliser company Coromandel international. Borlaug पुरस्कार क्षेत्र कृषि से, बोरलॉग पुरस्कार जो है कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है, से सम्मानित प्रथम प्रथम भारतीय महिला डॉक्टर अमृता पटेल। बोरलॉग पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला डॉक्टर अमृता पटेल है। संगीत के क्षेत्र का सर्वोच्च पुरस्कार ग्रेमी है। संगीत के क्षेत्र का सर्वोच्च पुरस्कार ग्रेमी है। ग्रेमी पुरस्कार जो शुरुआत उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था, पाने वाले प्रथम भारतीय थे पंडित रविशंकर। ग्रेमी पुरस्कार जो शुरुआत हुआ था उन्नीस सौ अंठावन में, पाने वाले प्रथम भारतीय थे पंडित रविशंकर। ज्ञानपीठ पुरस्कार जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी, की स्थापना की थी शांति प्रसाद जैन ने। ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना की थी शांति प्रसाद जैन ने। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति थे जी शंकर कुरूप उन्नीस सौ पैंसठ में। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति थे जी शंकर कुरूप, उन्नीस सौ पैंसठ में मिला था। भारत में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले भारत में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला थी आशापूर्णा देवी उन्नीस सौ छिहत्तर में। भारत में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला थी आशापूर्णा देवी उन्नीस सौ छिहत्तर में। हिंदी का पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार सुमित्रा, हिंदी का पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार सुमित्रा नंदन नंदन पंत को, ठीक है, चिदम्बरा हेतु। हिंदी का पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा हेतु उन्नीस सौ अड़सठ में।
मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता की शुरुआत उन्नीस सौ बावन में हुई थी। मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता की शुरुआत उन्नीस सौ बावन में। मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन में। मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन में। मिस वर्ल्ड तथा मिस यूनिवर्स खिताब पाने वाली पहली भारतीय महिला क्रमशः रीता फाड़िया उन्नीस सौ छियासठ में तथा सुस्मिता सेन उन्नीस सौ चौरानवे में। मिस वर्ल्ड तथा मिस यूनिवर्स खिताब पाने वाली पहली भारतीय महिला मिस वर्ल्ड रीता फाड़िया उन्नीस सौ छियासठ में, मिस यूनिवर्स सुस्मिता सेन उन्नीस सौ चौरानवे में। तानसेन सम्मान क्षेत्र जो है शास्त्रीय संगीत प्रारंभ करने वाला राज्य मध्य प्रदेश उन्नीस सौ अस्सी से। तानसेन सम्मान क्षेत्र जो होता है ये शास्त्रीय संगीत का है, प्रारंभ करने वाला राज्य मध्य प्रदेश है उन्नीस सौ अस्सी में, अस्सी से। पद्मश्री प्राप्त करने वाली प्रथम अभिनेत्री नरगिस दत्त उन्नीस सौ अंठावन में। पद्मश्री प्राप्त करने वाली प्रथम अभिनेत्री नरगिस दत्त उन्नीस सौ अंठावन में। व्यास सम्मान शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में, प्रदानकर्ता के के बिरला फाउंडेशन से सम्मानित प्रथम व्यक्ति डॉक्टर राम विलास शर्मा। व्यास सम्मान शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में, प्रदानकर्ता के के बिरला फाउंडेशन से सम्मानित प्रथम व्यक्ति डॉक्टर राम विलास शर्मा था। व्यास सम्मान से सम्मानित प्रथम व्यक्ति डॉक्टर राम विलास शर्मा थे। शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी और प्रदानकर्ता थे के के बिरला फाउंडेशन। है मानव शरीर। मानव खोपड़ी में हड्डियां होती है आठ। मानव खोपड़ी में हड्डियां होती है आठ। मनुष्य का हृदय धड़कता है बहत्तर बार प्रति मिनट, यानी एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। स्वस्थ मनुष्य की श्वसन दर सोलह से अठारह बार। स्वस्थ मनुष्य की श्वसन दर सोलह से अठारह बार। मस्तिष्क का वजन तेरह सौ पचास से चौदह सौ ग्राम है। मस्तिष्क का वजन तेरह सौ पचास से चौदह सौ ग्राम है। सबसे बड़ी हड्डी फीमर जांघ की है। सबसे बड़ी हड्डी फीमर की हड्डी जो जांघ की है। सबसे छोटी हड्डी एस्पे एस्टेपीज मध्यकर्ण में। सबसे छोटी हड्डी एस्टेपीज मध्यकर्ण में। सबसे मजबूत हड्डी जबड़े की हड्डी। सबसे मजबूत हड्डी जबड़े की हड्डी। शरीर का सबसे कठोर तत्व एनामिल। शरीर का सबसे कठोर तत्व एनामिल। मनुष्य के सौंदर्य का अध्ययन केलोलॉजी। मनुष्य के सौंदर्य का अध्ययन केलोलॉजी। सामान्य मनुष्य का रक्तचाप एक सौ बीस बटा अस्सी होता है। सामान्य मनुष्य का रक्तचाप एक सौ बीस बटे अस्सी होता है।
शरीर में रक्त परिभ्रमण में लगा समय सत्ताईस सेकंड है। शरीर में रक्त परिभ्रमण में लगा समय सत्ताईस सेकंड है। मानव शरीर में जल की मात्रा पैंसठ से अस्सी परसेंट है। मानव शरीर में जल की मात्रा पैंसठ से अस्सी परसेंट है। रक्त की मात्रा शरीर के भार का होता है सात परसेंट। रक्त की मात्रा शरीर के भार का सात परसेंट होता है। मनुष्य में रक्त की मात्रा होती है पाँच से छह लीटर। मनुष्य में रक्त की मात्रा होती है पाँच से छह लीटर। मानव रक्त क्षारीय का पी एच मान सात दशमलव चार होता है। मानव रक्त का पी एच मान सात दशमलव चार होता है। मानव रक्त क्षारीय होता है। रक्त को शुद्ध करता है किडनी, वृक्क। रक्त को शुद्ध करता है किडनी। लाल रक्त कण का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। लाल रक्त कण का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। लाल रक्त कण का जीवन काल बीस से एक सौ बीस दिन होता है। लाल रक्त कण का जीवन काल बीस से एक सौ बीस दिन होता है। श्वेत रक्त कण का जीवन काल दो से चार दिन होता है। श्वेत रक्त कण का जीवन काल दो से चार दिन होता है। श्वेत रक्त कण को कहा जाता है ल्यूकोसाइट। ल्यूकोसाइट श्वेत रक्त कण को कहा जाता है ल्यूकोसाइट। लाल रक्त कण को कहा जाता है एरिथ्रोसाइट। एरिथ्रोसाइट एरिथ्रोसाइट। शरीर का ताप नियंत्रक हाई हाइपोथैलेमस ग्रंथि है। शरीर का ताप नियंत्रक है हाइपोथैलेमस। सर्वदाता रक्त समूह यूनिवर्सल डोनर ओ है। सर्वदाता रक्त समूह यूनिवर्सल डोनर ओ है। सर्वग्राही रक्त समूह यूनिवर्सल रिसेप्टर ए बी है। सर्वग्राही रक्त समूह यूनिवर्सल रिसेप्टर ए बी है। ब्लड बैंक कहलाता है प्लीहा यानी स्प्लीन को कहते हैं, स्प्लीन को ब्लड बैंक कहलाता है प्लीहा यानी स्प्लीन को। भोजन का पाचन प्रारंभ होता है मुख से। भोजन का पाचन प्रारंभ होता है मुख से। पचे हुए भोजन का अवशोषण छोटी आंत में होता है। पचे हुए भोजन का अवशोषण छोटी आंत में होता है। पित्त जिसको बाइल कहते हैं स्रावित होता है यकृत में। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत जिसको लीवर भी कहते हैं। सबसे शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा है। शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा है। सबसे छोटी ग्रंथि मास्टर ग्रंथि जिसको पिट्यूटरी, सबसे छोटी ग्रंथि मास्टर ग्रंथि जो होता है वो पिट्यूटरी होता है।
रक्तचाप मापने का यंत्र है स्फिग्मोमैनोमीटर। रक्तचाप मापने का यंत्र है स्फिग्मोमैनोमीटर। मनुष्य में पसलियां पाई जाती है बारह जोड़े। मनुष्य में पसलियां पाई जाती है बारह जोड़े। शरीर में हड्डियों की कुल संख्या दो सौ छह है। शरीर में हड्डियों की कुल संख्या दो सौ छह है। मांसपेशियों की कुल संख्या छह सौ उनचालीस है। मांसपेशियों की कुल संख्या छह सौ उनचालीस है। लार में पाया जाने वाला एंजाइम टाइलिन होता है। लार में पाया जाने वाला एंजाइम टाइलिन होता है। लिंग निर्धारण होता है पुरुष क्रोमोसोम पर। लिंग निर्धारण होता है पुरुष क्रोमोसोम पर। मनुष्य का हृदय होता है चार कोष्ठीय। मनुष्य का हृदय होता है चार कोष्ठीय। शरीर में गुणसूत्रों की संख्या छियालीस है। शरीर में गुणसूत्रों की संख्या छियालीस है। शरीर की सबसे बड़ी कोशिका तंत्रिका तंत्र है। शरीर की सबसे बड़ी कोशिका तंत्रिका तंत्र है। आर एच फैक्टर की खोजकर्ता लैंड स्टीनर एवं वीनर। आर एच फैक्टर की खोजकर्ता लैंड स्टीनर एवं वीनर है। शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या बीस है। शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या बीस है। शरीर में प्रतिदिन मूत्र बनता है डेढ़ लीटर। शरीर में प्रतिदिन मूत्र बनता है डेढ़ लीटर। मूत्र दुर्गंध देता है यूरिया के कारण। मूत्र दुर्गंध देता है यूरिया के कारण। मानव मूत्र अम्लीय होता है का पी एच मान छह है। मानव मूत्र अम्लीय होता है जिसका पी एच मान छह है। विटामिन ए संचित रहता है यकृत में। विटामिन ए संचित रहता है यकृत में। शरीर का सामान्य तापमान होता है अंठानवे दशमलव छह फ़ारेनहाइट या सैंतीस डिग्री सेल्सियस या तीन सौ दस केल्विन। शरीर का सामान्य तापमान होता है अंठानवे दशमलव छह डिग्री फ़ारेनहाइट या सैंतीस डिग्री सेल्सियस या तीन सौ दस केल्विन होता है। टीबिया नामक हड्डी पाई जाती है पैरों में। टीबिया नामक हड्डी पाई जाती है पैर में। शरीर में उत्तकों का निर्माण होता है प्रोटीन से। शरीर में उत्तकों का निर्माण होता है प्रोटीन से। मस्तिष्क का बड़ा मस्तिष्क का बड़ा भाग परमस्तिष्क यानी सेरेब्रम है। मस्तिष्क का बड़ा भाग परमस्तिष्क जिसको सेरेब्रम भी कहते हैं। दांतों और हड्डियों की संरचना के लिए आवश्यक तत्व है कैल्शियम एवं फास्फोरस। दांतों और हड्डियों की संरचना के लिए आवश्यक तत्व है कैल्शियम या फास्फोरस। आगे देखते हैं राष्ट्रीय प्रतीक एवं चिन्ह। राष्ट्रीय प्रतीक एवं चिन्ह।
भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है जिसकी लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात तीन तीन अनुपात दो है। भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है जिसकी लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। तिरंगा के बीच में एक चक्र है जिसका रंग नीला है तथा जिसमें चौबीस तीलियां हैं। तिरंगा के बीच में एक चक्र है जिसका रंग नीला है तथा जिसमें चौबीस तीलियां हैं। राष्ट्रीय ध्वज के निर्माता पिंगली वेंकैया थे। राष्ट्रीय ध्वज के निर्माता पिंगली वेंकैया थे। ध्वज का प्रारूप संविधान निर्मात्री सभा द्वारा बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया। ध्वज का प्रारूप संविधान निर्मात्री सभा द्वारा बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया। भारत के झंडा गीत विजय विश्व तिरंगा प्यारा की रचना श्री श्यामलाल गुप्त पार्षद ने की थी। भारत के झंडा गीत विजय विश्व तिरंगा प्यारा की रचना श्री श्यामलाल गुप्त पार्षद ने की। शक संवत पर आधारित भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर को बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया। शक संवत पर आधारित भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर को बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया। राष्ट्रीय कैलेंडर का कैलेंडर का प्रथम माह चैत्र तथा अंतिम माह फाल्गुन होता है। राष्ट्रीय कैलेंडर का प्रथम माह चैत्र तथा अंतिम माह फाल्गुन होता है। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक चक्र है जो सारनाथ स्थित सिंह स्तंभ में अंकित है। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक चक्र है जो सारनाथ स्थित सिंह स्तंभ में अंकित है। भारत सरकार ने राष्ट्रीय चिन्ह को छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अपनाया। भारत सरकार ने राष्ट्रीय चिन्ह को छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अपनाया। राष्ट्रीय चिन्ह सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। राष्ट्रीय चिन्ह सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। राष्ट्रीय चिन्ह के मूल स्तंभ में चार सिंह हैं। राष्ट्रीय चिन्ह के मूल स्तंभ में चार सिंह हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर रचित जन गण मन को संविधान सभा ने चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत का राष्ट्रगान स्वीकार किया। रविन्द्रनाथ टैगोर रचित जनगण मनगण को संविधान सभा ने चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत का राष्ट्रगान स्वीकार किया। राष्ट्रगान को सर्वप्रथम सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता पंडित विशन नारायण दत्त ने की, में गाया गया। राष्ट्रगान को सर्वप्रथम सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया, गाया गया, जिसकी अध्यक्षता विशन नारायण दत्त कर रहे थे।
राष्ट्रगान को रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर्वप्रथम जनवरी उन्नीस सौ बारह में तत्वबोधनी पत्रिका में भारत भाग विधाता शीर्षक से प्रकाशित किया था तथा उन्नीस सौ उन्नीस में मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया के नाम से अंग्रेजी अनुवाद किया। राष्ट्रगान को रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर्वप्रथम जनवरी उन्नीस सौ बारह में तत्वबोधनी पत्रिका में भारत भाग विधाता शीर्षक से प्रकाशित किया तथा उन्नीस सौ उन्नीस में मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया के नाम से अंग्रेजी अनुवाद किया। राष्ट्रगान गाने में बावन सेकंड लगते हैं। राष्ट्रगान गाने में बावन सेकंड लगते हैं। बंगला साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी रचित वंदे मातरम को संविधान सभा ने चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को राष्ट्रीय गीत स्वीकार किया। बंगला साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी रचित वंदे मातरम को संविधान सभा ने चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को राष्ट्रगीत स्वीकार किया। राष्ट्रगीत का प्रथम प्रकाशन उन्नीस सौ बिरासी में बंकिम चंद्र चटर्जी के उपनाम उपन्यास आनंद मठ में हुआ। राष्ट्रगीत का प्रथम प्रकाशन उन्नीस सौ बिरासी में बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ में हुआ। राष्ट्रगीत को सर्वप्रथम उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया, जिसकी अध्यक्षता रहमतुल्लाह सियानी कर रहे थे। राष्ट्रगीत को सर्वप्रथम उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया, जिसकी अध्यक्षता रहमतुल्लाह सियानी कर रहे थे। राष्ट्रगीत के प्रथम गायक ओंकारनाथ ठाकुर थे। राष्ट्रगीत के प्रथम गायक ओंकारनाथ ठाकुर थे, जिसकी धुन जदुनाथ भट्टाचार्य ने बताया, जिसकी धुन जदुनाथ भट्टाचार्य ने बताया। राष्ट्रगीत का अंग्रेजी अनुवाद अरविंद घोष तथा उर्दू अनुवाद आरिफ मोहम्मद खान ने किया। राष्ट्रीय गीत का अंग्रेजी राष्ट्रगीत का अंग्रेजी अनुवाद अरविंद घोष तथा उर्दू अनुवाद आरिफ मोहम्मद खान ने किया। राष्ट्रगीत गाने में पैंसठ सेकेंड लगते हैं। राष्ट्रगीत गाने में पैंसठ सेकेंड लगते हैं। संसद के अधिवेशन का प्रारंभ जनगण मन से तथा समापन वंदे मातरम से होता है। संसद के अधिवेशन का प्रारंभ जनगण मन से तथा समापन वंदे मातरम से होता है। राष्ट्रीय पुष्प कमल नीलम्बो न्यूसेफेरा है। राष्ट्रीय पुष्प कमल है। राष्ट्रीय पक्षी मोर। राष्ट्रीय बाघ राष्ट्रीय पशु बाघ है।
जिसको पैंथेरा टाइग्रिस भी कहते हैं। राष्ट्रीय फल आम है, जिसको मैनी मैनीगीफेरा इंडिका कहते हैं। राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है, जिसको फाइकस बेंगालेंसिस है। गंगा डॉल्फिन को दो हज़ार नौ में भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया। गंगा डॉल्फिन को दो हज़ार नौ में भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया। बजट तथा वैट। बजट शब्द फ्रेंच शब्द बजट से लिया गया से बना है, जिसका अर्थ है चमड़े का थैला होता है। बजट शब्द फ्रेंच शब्द बजट से लिया गया, जिसका अर्थ चमड़े का थैला होता है। सर्वप्रथम अठारह सौ तीन ईस्वी में बजट शब्द का प्रयोग फ्रांस में आय आय पैस के रूप में प्रारंभ था। सर्वप्रथम अठारह सौ तीन ईस्वी में बजट शब्द का प्रयोग फ्रांस में आय व्यय के रूप में प्रारंभ हुआ। बजट का प्रारंभ इंग्लैंड में माना जाता है। बजट का प्रारंभ इंग्लैंड में माना जाता है। भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत का श्रेय वायसराय कैनिंग को जाता है। भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत का श्रेय वायसराय कैनिंग को जाता है। भारत में बजट प्रणाली का संस्थापक एवं जन्मदाता जेम्स विल्सन को माना जाता है। भारत में बजट प्रणाली का संस्थापक एवं जन्मदाता जेम्स विल्सन को माना जाता है। संविधान का अनुच्छेद एक सौ बारह में वार्षिक वित्तीय विवरण तैयार करने का उल्लेख है। संविधान का अनुच्छेद एक सौ बारह में वार्षिक वित्तीय विवरण तैयार करने का उल्लेख है। राज्य सरकारों की बजट के संबंध में व्यवस्था अनुच्छेद दो हज़ार सॉरी दो सौ दो में दी गई है। राज्य सरकारों की बजट के संबंध में व्यवस्था अनुच्छेद दो सौ दो में दी गई है। बजट समवर्ती सूची में आता है। बजट समवर्ती सूची में आता है। आम बजट लोकसभा में पेश की जाती है। आम बजट लोकसभा में पेश की जाती है। वर्ष दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह से सामान्य बजट को वित्त मंत्री फरवरी माह के प्रथम कार्य दिवस को पेश करता है। वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह से सामान्य बजट को वित्त मंत्री फरवरी माह के प्रथम कार्य दिवस यानी पहले फरवरी माह के अंतिम दिन को पेश करता है। वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से प्रारंभ होता है। वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से प्रारंभ होता है। रेल बजट को सामान्य बजट से अलग यानी एक वर्त समिति के संस्तुति पर उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में किया गया था।
जिसे वर्ष दो हज़ार सत्रह में भाजपा सरकार द्वारा पुनः केंद्रीय बजट में मिला दिया गया। रेल बजट को सामान्य बजट से अलग एकवर्त समिति की संस्तुति पर उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में किया गया था, जिसे वर्ष दो हज़ार सत्रह में भाजपा सरकार द्वारा पुनः केंद्रीय बजट में मिला दिया गया। स्वतंत्र भारत का पहला बजट छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को आर के सन्मुखम चेट्टी ने पेश किया। स्वतंत्र भारत का पहला बजट छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को आर के सन्मुखम चेट्टी ने पेश किया। जॉन मथाई को वर्ष उन्नीस सौ पचास में गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश करने का गौरव प्राप्त हुआ। जॉन मथाई को वर्ष उन्नीस सौ पचास में गणतंत्र भारत का बजट पहला बजट पेश करने का गौरव प्राप्त हुआ। भारत में सबसे ज्यादा बार बजट पेश करने वाले व्यक्ति मोरारजी देसाई थे। भारत में सबसे ज्यादा बार बजट पेश करने वाला व्यक्ति मोरारजी देसाई थे, जो दस बार बजट पेश किए तकरीबन। भारत सरकार के बजट के आंकड़ों में कुल व्यय और कुल प्राप्तियों के बीच का अंतर बजटीय घाटा कहलाता है। भारत सरकार के बजट के आंकड़ों में कुल व्यय और कुल प्राप्तियों के बीच का अंतर बजटीय घाटा कहलाता है। आउटकम बजट पहली बार पच्चीस अगस्त दो हज़ार दो को पी चिदम्बरम ने प्रस्तुत किया था। आउटकम बजट पहली बार पच्चीस अगस्त दो हज़ार दो को पी चिदम्बरम ने प्रस्तुत किया था। शून्य आधारित बजट का अर्थ हर बार बिल्कुल नए सिरे से बजट तैयार करना। शून्य आधारित बजट का अर्थ है हर बार बिल्कुल नए सिरे से बजट तैयार करना है। भारत में शून्य आधारित बजट सर्वप्रथम राजीव गांधी ने उन्नीस सौ सतासी अठासी में पेश किया। भारत में शून्य आधारित बजट सर्वप्रथम राजीव गांधी ने उन्नीस सौ सतासी अठासी में पेश किया। बजट पूर्व आर्थिक समीक्षा केवल लोकसभा में पेश किया जाता है, राज्यसभा में नहीं। बजट पूर्व आर्थिक समीक्षा केवल लोकसभा में पेश किया जाता है, राज्यसभा में नहीं। वित्त मंत्री के रूप में उन्नीस सौ इक्यानवे में डॉक्टर मनमोहन सिंह ने देश में आर्थिक उदारीकरण की नीति लागू करने की घोषणा की। वित्त मंत्री के रूप में उन्नीस सौ इक्यानवे में डॉक्टर मनमोहन सिंह ने देश में आर्थिक उदारीकरण की नीति लागू करने की घोषणा की। भारत में भारत में वैट अप्रत्यक्ष कर की संस्तुति उन्नीस सौ छिहत्तर में लक्ष्मीकांत झा समिति ने की ने दी थी। भारत में वैट की संस्तुति उन्नीस सौ छिहत्तर में लक्ष्मीकांत झा समिति ने दी थी।
वैट का संबंध बिक्री या व्यापार कर से था। वैट का संबंध बिक्री या व्यापार कर से था। कर ढांचे में सुधार हेतु चेलैया समिति का गठन अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ। कर ढांचे में सुधार हेतु चेलैया समिति का गठन अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ। वैट मूल्य वर्धित कर को सर्वप्रथम लागू करने वाला देश फ्रांस उन्नीस सौ चौवन में है। वैट मूल्य वर्धित कर को सर्वप्रथम लागू करने वाला देश फ्रांस उन्नीस सौ चौवन में है। भारत में वैट एक अप्रैल दो हज़ार पाँच में लागू हुआ। भारत में वैट एक अप्रैल दो हज़ार पाँच में लागू हुआ। C E N V A T CENVAT उत्पाद कर से संबंधित है। सेनवेट उत्पाद कर से संबंधित है। भारत में भारत में सेवा कर उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में प्रारंभ हुआ। भारत में सेवा कर उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में प्रारंभ हुआ। आगे देखते हैं भारतीय भाषा ज्ञान। भारतीय भाषा ज्ञान संविधान के भाग सत्रह के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस एक के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी घोषित की गई। संविधान के भाग सत्रह के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस एक के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी घोषित की गई। संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी को चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को मान्यता प्राप्त की गई। संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी को चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को मान्यता प्रदान की गई। भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा हिंदी तथा दूसरा बंगला है। भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा हिंदी तथा दूसरा बंगला है। तेलुगु भाषा को Italian of East of the East कहा जाता है। तेलुगु भाषा को इटालियन ऑफ the east कहा जाता है। पंजाबी गुरुमुखी लिपि में लिखी जाती है। पंजाबी गुरुमुखी लिपि में लिखी जाती है। सर्वाधिक सॉरी संविधान के संविधान के अष्टम अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता प्राप्त है, जबकि मूल में चौदह थी। संविधान के अष्टम अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता प्राप्त है, जबकि मूल में चौदह थी। राजभाषा आयोग का गठन उन्नीस सौ पचपन में किया गया। राज्य भाषा आयोग का गठन उन्नीस सौ पचपन में किया गया था, जिसके अध्यक्ष बीजे खेर थे जिसके अध्यक्ष बीजे खेर थे। हिंदी दिवस चौदह सितंबर को मनाया जाता है। हिंदी दिवस चौदह सितंबर को मनाया जाता है। अंग्रेजी को अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड एवं मेघालय में राजभाषा का दर्जा प्राप्त है। अंग्रेजी को अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड एवं मेघालय में राजभाषा का दर्जा प्राप्त है। भारत में छह भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त है।
जिसमें तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम तथा उड़िया शामिल है। भारत में छह भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त है, जिसमें तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम तथा उड़िया शामिल है। दो हज़ार चार में तमिल भाषा को भारत की पहली शास्त्रीय भाषा के रूप में दर्जा दिया गया। दो हज़ार चार में तमिल भाषा को भारत की पहली शास्त्रीय भाषा के रूप में दर्जा दिया गया। संस्कृत दो हज़ार पाँच में, कन्नड़ तथा तेलुगु दो हज़ार आठ में, मलयालम दो हज़ार तेरह में तथा उड़िया को दो हज़ार चौदह में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। संस्कृत दो हज़ार पाँच में, कन्नड़ तथा तेलुगु दो हज़ार आठ में, मलयालम दो हज़ार तेरह में तथा उड़िया को दो हज़ार चौदह में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। भारत के प्रथम राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त थे। भारत के प्रथम राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त थे। ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले प्रथम हिंदी लेखक सुमित्रा नंदन पंत उन्नीस सौ अड़सठ में थे। ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले प्रथम हिंदी लेखक सुमित्रा नंदन पंत थे। आधुनिक युग की मीरा महादेवी वर्मा। आधुनिक युग की मीरा महादेवी वर्मा। संस्कृत व्याकरण के जनक पाणिनि थे। संस्कृत व्याकरण के जनक पाणिनि थे। सबसे बड़ा महाकाव्य महाभारत है। सबसे बड़ा महाकाव्य महाभारत है। प्रथम हिंदू विधि निर्माता मनु थे। प्रथम हिंदू विधि निर्माता मनु थे। महाभारत की रचना वेद व्यास ने की थी। महाभारत की रचना वेद व्यास ने की थी। विश्व का आदि महाकाव्य रामायण को एवं आदि कवि वाल्मीकि को माना जाता है। विश्व का आदि महाकाव्य रामायण को एवं आदि कवि वाल्मीकि को माना जाता है। रामायण मूलतः संस्कृत भाषा में तथा रामचरितमानस अवधी भाषा में लिखी गई है। रामायण मूलतः संस्कृत भाषा में तथा रा, रामचरितमानस अवधी भाषा में लिखी गई थी। हिंदी का बड़ा महाकाव्य हिंदी का बड़ा महाकाव्य पृथ्वी राज रासो है। हिंदी का बड़ा महाकाव्य पृथ्वीराज रासो है। हिंदी भाषा इंडो यूरोपियन से संबंधित है। हिंदी भाषा इंडो यूरोपियन से संबंधित है। कालिदास भारत का शेक्सपियर कहलाते थे। कालिदास भारत का शेक्सपियर कहलाते थे। सुमित्रा नंदन पंत सुकुमार कवि कहलाते हैं। सुमित्रा नंदन पंत सुकुमार कवि कहला कहलाते थे कहलाते हैं। विश्व की सबसे प्राचीन भाषा सुमेरियन है। विश्व की सबसे प्राचीन भाषा सुमेरियन है।
भारत का आइंस्टीन नागार्जुन को तथा कलम का स्याही मुंशी प्रेमचंद को कहा जाता है। भारत का आइंस्टीन नागार्जुन को तथा कलम का स्याही मुंशी प्रेमचंद को कहा जाता है। हिंदी आशुलिपि के जनक राधे लाल द्विवेदी हैं। हिंदी आशुलिपि के जनक राधे लाल द्विवेदी थे। देश का प्रथम विश्वविद्यालय नालंदा की स्थापना गुप्त शासक कुमारगुप्त वन ने चार सौ पचास ईस्वी में, जबकि पुनर्जीवित धर्मपाल ने किया था। देश का प्रथम विश्वविद्यालय नालंदा की स्थापना गुप्त शासक कुमारगुप्त प्रथम ने चार सौ पचास ईस्वी में, जबकि पुनर्जीवित धर्मपाल ने किया था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना पाल शासक धर्मपाल ने नवीं सदी में की थी। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना पाल शासक धर्मपाल ने नवीं सदी में किया था। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में नागपुर में हुआ था, जो महाराष्ट्र भारत में। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन उन्नीस सौ पचहत्तर में नागपुर में, नागपुर के महाराष्ट्र में हुआ था। महाराष्ट्र के नागपुर में, महाराष्ट्र के नागपुर में हुआ था। केंद्रीय अंग्रेजी व विदेशी भाषा संस्थान व Indian School of Business Hyderabad में है। केंद्रीय अंग्रेजी व विदेशी भाषा संस्थान व Indian School of Business Hyderabad में है।